बच्चों, बात करते हैं अबाउट postingerrors, और पोस्टिंग एरर में हम बात करेंगे about posting on the wrong side of an account के बारे में। यानी कि जब ट्रांजैक्शन को पोस्ट करते समय हम गलत साइड में पोस्ट कर देते हैं किसी एक पर्टिकुलर अकाउंट के, तो ऐसी एरर को कैसे ठीक किया जाता है, आइए देख लेते हैं। इसको, अ, जो है इस एग्जाम्पल के थ्रू समझिए। इसमें लिखा है received rupees five thousand from X was debited to his account. आपने एक्स से रुपीज फाइव थाउजेंड रिसीव किए हैं और उसको आपने उसके अकाउंट में डेबिट कर दिया है। जब आप किसी से पैसे लेते हैं तो वो पर्सन गिवर होता है और गिवर जो है वो क्रेडिट होना चाहिए, ना कि डेबिट। ठीक है बच्चों, तो एक्स को हमें करना था क्रेडिट, लेकिन हमने कर दिया उसको डेबिट। तो ऐसी एरर को बच्चों ठीक करने के लिए, रेक्टिफाई करने के लिए आपको डबल अमाउंट का यूज करना होगा। ठीक है बच्चों, एक्स को आपको करना था क्रेडिट, आपने कर दिया उसको डेबिट, तो इस एरर को रेक्टिफाई करने के लिए आपको डबल अमाउंट का यूज करना है। आपको एक्स को आप टेन थाउजेंड से क्रेडिट करना होगा। ठीक है बच्चों, एक्स को आपको टेन थाउजेंड से क्रेडिट करना है और डेबिट साइड में आपका आ जाएगा सस्पेंस अकाउंट। तो एंट्री कुछ इस तरह से बन जाएगी बच्चों, suspense account debit to X's account rupees ten thousand. ठीक है बच्चों, आइए अब एक और एग्जांपल के थ्रू समझ लेते हैं कि अगर गलत साइड में पोस्ट कर देते हैं आप किसी अकाउंट में तो कैसे ठीक करते हैं। उसको एक एग्जांपल से और समझ लीजिए। बाकी इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा कि आपको ऐसी एरर को रेक्टिफाई करने के लिए डबल अमाउंट का यूज करना है। ठीक है बच्चों, तो अगली ट्रांजैक्शन है कुछ इस तरह से, credit sales rupees eight thousand credit to, uh, credited to both sales account and debtors account. माना डेटर का नाम था वाई, जिसको हमने उधार सेल करी है उस डेटर का नाम है वाई। जो उधार सेल होती है बच्चों, इसकी नॉर्मल एंट्री होती है debtors account debit to sales account. तो सेल्स अकाउंट तो क्रेडिट ही होना चाहिए, ठीक है, और क्रेडिट हुआ भी है, बट डेटर को तो डेबिट होना चाहिए था, मगर यहाँ पर जो ट्रांजैक्शन हुई है उसमें उन्होंने डेटर को भी क्रेडिट कर दिया है। तो सेल्स तो अपनी जगह ठीक है, उसको, अ, जो है उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन रेक्टिफाइंग एंट्री में आपको डेटर का ही यूज करना है। डेटर का नाम है वाई। जो गलती से क्रेडिट हो गया है उसे होना था डेबिट, तो अब उसे डबल अमाउंट से डेबिट कर दीजिए। ठीक है बच्चों, तो वाई को डबल अमाउंट से डेबिट कर दीजिए और अपोजिट साइड में सस्पेंस अकाउंट लिखिएगा, सेल्स अकाउंट मत लिख दीजिएगा। तो एंट्री बन जाएगी इसकी rectifying entry, Y's account debit to suspense account. याद रखिएगा बच्चों, वाइज अकाउंट जो डेबिट करेंगे आप वो करेंगे विद रुपीज सिक्सटीन थाउजेंड। क्लियर बच्चों, आगे समझ में ये चीज?
अब इस ट्रांजैक्शन को देखिए बच्चों, goods return by C rupees four thousand was correctly entered in the sales return book but posted to the debit of C's account. तो जब कोई हमें गुड्स लौटाता है तो हम उसको सेल्स रिटर्न बुक में ही एंटर करते हैं बच्चों, क्योंकि वो सेल्स रिटर्न कहलाएगा। ठीक है बच्चों, तो सेल्स रिटर्न बुक में तो आपने करेक्टली एंटर किया है, बट जिस व्यक्ति ने गुड्स लौटाया है यानी सी ने, उसको हमें क्रेडिट करना था बट कर दिया हमने उसको डेबिट। ठीक है बच्चों, तो सी को हमें करना था क्रेडिट बट कर दिया डेबिट। तो अब सी को करेक्ट करने के लिए आपको डबल अमाउंट से क्रेडिट करना होगा, because हमने सी के अकाउंट में गलत साइड पोस्ट कर दिया है अमाउंट। तो अब सी को करेक्ट करने के लिए हमें जो है उसे क्रेडिट करना होगा विद डबल अमाउंट यानी रुपीज एट थाउजेंड, और अपोजिट साइड हम नाम लिखेंगे सस्पेंस अकाउंट का। तो इसकी रेक्टिफाइंग एंट्री बनेगी suspense account debit to C's account rupees eight thousand. Suspense account debit to C's account eight thousand, eight thousand. ठीक है बच्चों, तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये posting on the wrong side वाली एरर्स रेक्टिफाई करना आ गया होगा। मैं लॉजिक फिर से बता देता हूं बच्चों, जब भी आप किसी अकाउंट के रॉन्ग साइड में पोस्ट कर देते हैं तो आपको करेक्ट करने के लिए डबल अमाउंट का यूज करना होगा। ठीक है, उस अकाउंट की सही साइड में डबल अमाउंट से उसको डेबिट या क्रेडिट कर दीजिए, जो भी उसकी सही साइड है, और अपोजिट साइड में सस्पेंस अकाउंट लिख दीजिएगा। अगर एक्स को डेबिट होना था रुपीज़ फाइव थाउजेंड से और वो गलती से क्रेडिट हो गया, तो अब आप उसको डबल अमाउंट से वापस डेबिट करिएगा, यानी दस हज़ार से, और अपोजिट साइड लिख दीजिएगा सस्पेंस। ठीक है बच्चों, अगर वाई को क्रेडिट होना था रुपीज़ छः हज़ार से, मगर वो गलती से डेबिट हो गया या उसके डेबिट साइड में आपने पोस्ट कर दिया, तो वाई को अब आपको वापस क्रेडिट करना होगा बारह हज़ार से और डेबिट साइड में नाम लिखना होगा सस्पेंस अकाउंट का। तो ये लॉजिक हुआ करता है बच्चों post, uh, posting on the wrong side of an account वाली एरर को रेक्टिफाई करने का। ठीक है बच्चों।